तो दोस्तों, आप सबका मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं हूं kamlesh kaur। तो आज हम दोस्तों ऐसी रेसिपी बना रहे हैं जो आप घर में बनाकर खाते ही होंगे, लेकिन आप इस तरह से बनाओगे तो बहुत ही स्वादिष्ट बनने वाली है। तो दोस्तों चलिए बनाएं पोहा। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आती है तो दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक कीजिए, एवरी वीडियो को लाइक करिए प्लीज़ दोस्तों। तो दोस्तों पोहा बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ली है मूंगफलियों के दाने। इन मूंगफलियों के दानों को थोड़ा सा हम सेक लेंगे, दो मिनट तक इसे सेकेंगे। जब ये अच्छी तरह से सिक जाएगी तो इसे बाहर निकाल लेंगे। कढ़ाई को मैंने गरम किया है, इसमें मैंने डाला है एक कड़छी तेल। इसमें मैं डालूंगी थोड़ा सा जीरा। इसी के साथ मैं डाल रही हूँ चॉप किया हुआ एक बड़ा प्याज। प्याज हल्का ब्राउन हो चुका है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ कड़ी पत्ते। अब इन सबको हिला लेंगे। अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच अदरक पेस्ट। अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक कटी हुई हरी मिर्च। अब इन सबको मिक्स कर लेंगे। अब इसमें दो कटे हुए टमाटर डालेंगे। इन सबको अच्छे से फिर से मिक्स करेंगे। अब इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा हल्दी पाउडर, आधा चम्मच डाल रही हूँ नमक, आधा चम्मच डाल रही हूँ धनिया पाउडर, थोड़ा सा डालूंगी मिर्ची पाउडर। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। दो मिनट तक इसे हिलाएंगे। मैंने लिया है एक कटोरी पोहा। पोहे को मैंने अच्छे से धो लिया है। मसाले को पकाते हुए दो मिनट हो चुके हैं। ये जो पोहा हमने लिया है अब ये इसी में डाल देंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पोहा को मसालों में मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा सब्जी मसाला और इसी के साथ में जो मैंने ये मूंगफलियों को भूना था अभी इसी में डाल देती हूँ। इन सबको भी अच्छे से मिला लेते हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ हरे धनिया। हरे धनिया डालने के बाद में इसको अच्छे से फिर से मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों हमारा पोहा बनकर रेडी हो चुका है। अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो दोस्तों मैंने इसे सर्व कर लिया है। आइए पोहा is ready. तो चलिए इसे खाते हैं और इसका मज़ा लेते हैं।